न्यूस क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता को समर्थन दीजिए इस लिंक पर क्लिक कीजिए जॉइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबर्शिप को ग्रहिंड कीजिए आपके सामने तीन विकल्प न्यूसकार आप देखे हुए दियूस चक्र मैं अभिसार शेर्मा तो दोस्तों एक कहा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश भाजपा इस वक्त बहुत ही मुश्किल मोड में है। और ये कहा जा सकता है कि इन दो चेहरों उत्तर पदेश की मुक्यमंतरी योगी आदितनात और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के बीच में जो मतभेद हैं उनके चलते इसका सीधा असर दो हजार बाइस के उत्तर पदेश शुनावों पर पड़ सकता है आज मैं इसको लेकर आपको तफसील से विस्तार से बताने वाला हूँ कि इस वक्त इनसाइड स्टोरी आने कि अंदर की खबर क्या है मगर उससे पहले आपको दो घटना क्रमों पर निगाह डालना पड़ेगा दो घटनाओं पर निगाह डालना पड़ेगा सबसे पहले इन दो शेहरों पर गौर कीजे उत्तर प्रडेश भाजपा किनेता राधा मोहन सिंग और साथ ही आनंदी बेन पटेल जो की उत्तर प्रडेश की राजपाल है इन दोनों के बीच में मुलाकात होती है मगर क्या आप जानते हैं इस मुलाकात की खास बात क्या है इस मुलाकात में राधा मोहन सिंग एक बंद लिफाफा लेके पहुँचते है इस बंद लिफाफे में क्या है कोई नहीं जानता कई तरह की थेयोरी इस वक्त काम कर रहे है कोई ये कह रहा है कि इसके अंदर विधाय को ने कहीं न कहीं बगावत की है उत्तरपदेश के बुख्यमंत्री योगी आदितनात के खिलाफ इस वक्त इस बंद लिफाफिक को लेकर सिर्फ और सिर्फ सुखबुगाहट है और कुछ नहीं इस मुलाकात के क्या माइने अभी कुछ देर बाद मैं आपको बताने वाला हू और दूसरा घटना करम इस बात को लेकर चर्चा बहुत बुलंद थी कि योगी आदितनात मंत्री मंडल विस्तार कर सकते हैं और मंत्री मंडल विस्तार करने का दबाव कहीं और से लहीं बलकि केंद्री आला कमान यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आमिट शा और ज अच्छानक शाम को तमाम निई полез में ख़बर पहुँच जाती है कि मंतरी मंडल का विस्तार करने का सवाल ही नहीं पैदा होता इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों प्रधा मंतरी नरेंधर मोदी योगी आदितनात से कहरे होते हैं कि मंतरी मंडल का विस्तार करो नमबर एक नमबर दो योगी आदितनात और केंद्रिय आला कमान के बीच में एक कोल्ड वार चल रहा है एक शीतिद चल रहा है और उन्होंने मंत्री मंदल विस्तार क्यों नहीं किया उसके लिए आपको इन दो चेहरों पर गोर करना पड़ेगा एके शर्मा और दूसरा चेह एक शर्मा एक रिटाइड आएस ऑफिसर हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बेहत करीबी क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी चाहते हैं कि एके शर्मा जो हैं वो तरपदे जाएं और वो कही न कहीं नजर रखें मुख्यमंत्री योगी आदितनात पर यहीं न मना कर देते हैं मैं आपको वतलाने वाला हूँ दोस्तों इस पर बीबी सी की खबर क्या कहती है जो इस वक्त आपके स्क्रीन्स पर है इस कालत्मिक बदलाव की वज़ा सीधे तोर पर ये बताए गई कि इसका मकसद मुख्यमंत्री योगी आधितनात के प्रभाव को कम करना य क्या आप जानते हैं कि पिछले चार महीनों से मुख्यमंत्री योगी आधितनात और प्रधान मंत्री नारेंद्र मोदी के बीच में बैठक तक नहीं हुई मुलाकात तक नहीं हुए आपके स्क्रीन्स पर ये है वो अंतिम मुलाकात जो की चार महीने पहले इन दोनों के बीच में हुई थी और इतिफाक देखिए चार महीने पहले ही एके शर्मा को लखनों भेज दिया जाता है योगी आधितनात के सिर पर बिठा कर मगर योगी आधितनात भी मजे हुए राजनेता हैं वो क्या कहते हैं आपके स्क्रीन्स पर चार महीने बीच जाने के बावजूद अर्विंद शर्मा को ना मंत्री पर इशद में जगा दी गई और नहीं अन्ने जिम्मेदारी दी गई अब यहाँ पर आपको दोनों पक्षों को समझना पड़ेगा एक तरफ योगी आधितनात और दोसरी तरफ केंद्रियाला कमान क्या कहना था योगी के पक्षका बीबीसी की इस खबर के मुताबिक मुख्य मंत्री ने साफ तोर पर कहे दिया कि अर्विन शर्मा को कोई महत्पूर्ण विभाक तो छोड़िये कैबिनिट मंत्री भी बनाना मुश्किल है राज मंत्री से ज्यादा वो उन्हें कुछ भी देने को तयार नहीं है मुख्य मंत्री योगी आदितनात के सकदम को सीधे तोर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की अवहेलना और उन्हें चुनौती देने के तोर पर देखा जा रहा है जी हाँ, सीधी चुनौती प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को और यही वज़ा है दोस्तों पिछले चार महिनों से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आधितनाथ के बीच में मुलाकात नहीं हो यही नहीं 24 माई को भारती जनता पार्टी के एक बैठक होती है इस बैठक में ये चेहरे भाग लेते हैं जो आपके स्क्रीन्स पर हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गरह मंत्री आमिट शाह बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा और आरेसस के नेता दत्ता त्रेहोस बोले ये बैठक उत्तर प्रदेश चुनावों को लेकर थी मगर क्या आप जानते हैं कि इस बैठक में योगी आदितनात को नहीं बुलाया जाता है जिसका मतलब all is not well अब मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि योगी आदितनात के इस फैसले पर जिसमें उन्होंने एके शर्मा को शामिल नहीं किया मंत्री मंडल में उस पर क्या कहना है केंद्रिय आला कमान का पार्टी का नेत्रत योगी आदितनात को ये अकसर याद दिलाता है कि वो मुख्य मंत्री किसकी वज़ा से बने हैं और मौका पाने पर योगी आदितनात भी यही जताने में कोई कसर नहीं रखते कि नरेंद्र मोदी के बाद बीजेपी में प्रधान मंत्री के विकल्प वही हैं तो देखा आपने यहाँ पर साफ तौर पर रसा कशील चल रही है योगी आदितनात और प्रधान मंत्री इंदर इंद्र मोदी के बीच तो एके शर्मा को मंत्री मंडल में शामिल नहीं किया गया अब इस दूसरे चेहरे पर गौर कीजिए केशव प्रसाद मौरिया केशव प्रसाद मौरिया जो हैं वो OBC समुदाय से आते हैं और पिछले काफी अर्से से उनकी अभेलना हो रही है जियां उनको टार्गेट किया जा रहा है उन्हें ना मंत्री मंडल में अच्छा स्थान दिया गया है इसके अलावा उनके मंत्री मंडल की जाच बिठा दी जाती है यानि कि उन्हें टार्गेट करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ा जा रहा है तो एके शर्मा हाशिये पर और केशव प्रसाद हाशिये पर और इस बात को लेकर केंद्री आला कमान योगी आधितनाच से बहुत नाराज है उधर कारकरम की शुरुआत में मैंने आपको बताया कि राधा मोहन सिंग पहुंच जाते हैं आनंदी बेन पटेल से मुलाकात करने इस मुलाकात के क्या माइने हैं मैं आपको ले चलना चाहता हूँ भारत समाचार नाम के न्यूस चैनल के विशलेशन की तरफ क्या कहते हैं उनके पत्रकार आपके स्क्रीन्स पर अब राधा मोहन सिंग द्वारा आनंदी बेन पटेल को सौपे गए लिफाफे में आखर क्या है क्या हो सकता है मंत्री परिशत का विस्तार और शक्ति संतुलन या फिर इससे भी बड़ा फैसला इसके पहले आपको याद हो बस्ती दौरे पर गए मुख्यमंत्री को अच्छानक राजभवन से फोन जाना और उसके बाद लखनव वापिस आके घंटे भर के बंद कमरे में वारता हुई थी यह अब दूसरी बार होने जा रहा है कि राजभवन में किसी ने दस्तक दी है यानि कि आने वाले वक्त में राजभवन बेहद महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करने वाला है ऐसा लग रहा है तो आनंदी बेन पटेल का किरदार बहुत एहम होने वाला है और मुझे आपको यह बताने की जरूत नहीं कि आनंदी बेन पटेल कहां से आती है आनंदी बेन पटेल आती है गुजरात से जी हाँ गुजरात में वो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की खासम खास मानी जाती हैं इसलिए उनकी भूमिकाब बहुत एहम हो जाती है इस बीच उत्तर पदेश भाजपा के अंदर सिर्फ उतवल और जूतम पैजार लगातार जारी है मुझे आपको बतानी की जरूरत नहीं है कि 2019 में करीब देड़ सो बीजेपी के एमेलेज ने विधान सभा के अंदर धरना दिया था क्या किसी न्यूस चैनल ने इस खबर को कवर किया आज तक नहीं किया हाल ही में जो कोरोना का जो दूसरी लहराई कम से कम 5-6 विधायक जो है बीजेपी को मारे गए इन में से कई भाजपा की विधायक इतने बेबस थे कि उन्होंने अस्पताल में जगा मिली ना उन्हें आकसिजन मिली ना उन्हें दवाई ही ढंक से मिली और इसकी वो शिकायत सीधे तोर पर योगी आदितनाद के खिलाफ कर रहे हैं मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों कि इस वक्त भाजपा के अंदर उत्तर प्रदेश भाजपा के अंदर हालात कितने खराब हैं क्या कहना है भारत समाचार का आपके स्क्रीन्स पर पिछले एक सफ़ता से लखनों और दिल्ली में बीजेपी के भीतर हल चल बहुत तेज है कुछ ऐसा अनपेक्षित चल रहा है जो अब तक नहीं हुआ 2017 में यूपी की सत्ता में आई बीजेपी में पहली बार ऐसी घटनाए हो रही है जो बताती है कि पार्टी को लग रहा है या लग गया है कि वक्त रहते उत्तर पदेश में अगर हम नहीं चेते तो हमारा हाल महराष्ट, राजिस्थान, छत्तीस गड़ और मध्य प्रदेश जैसा ना हो जाए बीजेपी संगठन और यूपी सरकार के बीच में जबरदस्त मत भेद हैं ये वहां की स्थानी पत्रकार बता रहे हैं और आप इससे मूँ नहीं मोड सकते और दोस्तों ना सिर्व बीजेपी संगठन और वहां की सरकार में मत भेद हैं मंत्रियों में जबरदस मत भेद हैं योगी आदितनात लगातार केशव प्रसाद मौर्या को टार्गेट कर रहे हैं उनके जो स्वास मंत्री एक जमाने बेद सिधार्ट नात सिंग उन्हें हटा कर MSME का मंत्री बना दिया गया है तो इससे पता चल रहा है कि योगी आदितनात का अपना एक धड़ा है और उनके आसपास तीन नौकर शाह हैं और वो कौन से तीन नौकर शाह हैं? एसपी गोयल, अवनीश अवस्थी और नवनीत सहगल जी हां ये तीनों जो चेहरे हैं वो कही न कही योगी आदितनात के हैं और के साथ हैं और वो कही न कही उनके जरिये इन तीन चेहरों के जरिये उन लोगों को टार्गेट करते हैं जो योगी आदितनात को चुनौती देते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों पूरी तरह से मानू बिखरी हुई है भारती जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनात के बीच में संबंद इसलिए खराब हैं उसकी अगर आपको एक जहलक देखनी हैं तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश बीजेपी का ट्विटर हैंडिल अब मैं आपको चार ट्वीट्स दिखाता हूं दोस्तों इन चार ट्वीट्स में एक एक करके दे नरेंद्रमोदी और अमिट शा की तस्वीर गायब है यही नहीं इस ट्वीट में देखिए इस ट्वीट के अंदर नमामी गंगे की बात की जा रही है यहां पर भी प्रदानमंत्री का जिक्र नहीं है क्या योगी आदितनात भूल गए कि प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी बनारस पहुँचे थे और कहा था कि ना मुझे गंगा ने बुलाया है ना मैं यहां आया हूँ मुझे तो मा गंगा ने बुलाया है जी हाँ नमामी गंगे तक में इन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को हटा दिया है और क्या आप जानते हैं कि योगी आधितनात का क 2017 से प्रधान मंत्री लगातार योगी आदितनात को जन्म दिन की बधाईयां दे रहें, देखिए, 2017 में उन्हों ने जन्म दिन की बधाईयां दे थी, अब 2018 देखिए, 2019 देखिए, और अब देखिए 2020, आनिकि प्रधान मंत्री पिछले चार साल से लगातार योगी आदितनात को जन दिन की बधाई दे रहे हैं मगर 2021 में नहीं दिया मैं जानता हूँ कि आप लोगों में से कुछ लोग ये कह सकते हैं और भारती जनता पार्टी का प्रचार तंत्र भी ये कह रहा है कि चुकि ये कोरोना का साल है इतने लोग मारे गए इसलिए प्रधान मंत्री किसी को बधाई नहीं दे रहे हैं तो मैं उनकी पोल खोल अभी कर देता हूँ आपके स्क्रीन्स पर ये देखिए अपरेल में जब कोरोना शुरू हो चुका था उत्राखंड के नए मुख्य मंत्री तीरत सिंग रावत को प्रधान मंत्री ट्विटर पर जन्म दिन की बधाई दे रहे हैं यहीं नहीं अभी मार्च में 24 मार्च को स्मृती इरानी को प्रधान मंत्री नारेंद्र मोदी जन्म दिन की बधाई दे रहे हैं अब सब जानते हैं दोस्तों की 24 मार्च को कुरोना को लेकर हालाथ कितने बत्तर थे। बाभजूद इसके प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने स्मृती रानी को बढ़ाई दी। अप्रेल में भी हालाथ कोई बहुत अच्छे नहीं थे। बावजूद इसके प्रधान मंतरी ने तीरत सिंग रावत को बढ़ाई दी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ऐसे में योगी आदितनात को उन्होंने बढ़ाई क्यों नहीं दी, और यहीं नहीं, योगी आदितनात के ने उत्तर पदेश के ट्विटर हैंडल से प्रधान म मंतरी का चहरा है, देखिए बीजेपी बिहार यहां पर भी प्रधान मंतरी का चहरा है, यानि कि बीजेपी मध्यप्रदेश हर जगा आप देख सकते हैं दोस्तों, प्रधान मंतरी का चहरा बदस्तूर बना हुआ है, और ना सिर्फ प्रधान मंतरी बलकि जेपी नड़ा भ और मैं आपको बताता हूँ क्यों क्योंकि योगी आदितनात ये समझते हैं कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बाद अगर देश का कोई प्रधान मंत्री बन सकता है तो वो बन सकते हैं और इसी के चलते उनके और अमिच शाह के बीच में भी काफी देर से तनाव चल रहा क्योंकि देखिए बीजेपी में इस वक्त नंबर टू के लिए लड़ाई है और नंबर टू के लिए कौन कौन दाविदार है यही दो शहरे अमिट शाह और योगी आदितनात और यही वज़ा है कि इन दोनों की बीश में टकरावे यही वज़ा है कि योगी आदितनात जो है वो लगातार चुनौती दे रहें क्योंकि वो जानते हैं कि अगर उन्हें हटाया गया तो इसके चलते हो सकता है कि जो कट्टर हिंदुत वादी तबका है वो बीजेपी के खिलाफ हो जाएगा और बात यहां पर नहीं रुकती दोस्तों कल्पना कीजिए कि अगले एक या दो महिनों में योगी आदितनात को हटा दिया जाता है और अगर उसके बावजूद 2022 में बीजेपी उत्तर प्रदेश के चुनाब हार गई ऐसी सूरत में आप मुझे बताईए बीजेपी आला कमान हार का ठीकरा किसके सिर पर फोड़ेगा मुझे निजी तोर पर लगता है कि योगी आदितनात मुख्यमंत्री बने रहेंगे और उनी के चेहरे के सहारे जो हैं उत्तर प्रदेश के चुनाब भी होंगे भारती जनता पार्टी उनी के चेहरे को चेहरा बनाकर इन चुनाबों में भी जाएगा मगर चुनाबों के बाद क्या वो मुख्यमंत्री बने रहेंगे अगर बीजेपी दोसों से कम आकड़े में निपड जाती है तब हमें देखना होगा कि क्या तब योगी आदितनात मुख्यमंत्री बने रहते हैं कल्पना कीजे दोस्तों अगर उत्तर प्रदेश के चुनाबों में योगी आदितनात हार जाते हैं यानि कि पार्टी को सौ सीटे भी नहीं मिलती हैं तब मान के चलिए उस वक्त प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और अमिट शाह योगी आदितनात का राजनीतिक करियर हमेशा के लिए खत्म कर देंगे उसे तहस नहस कर देंगे उसके लिए आपको इतिहास में इन दो चहरों पर गौर करना पड़ेगा कल्यान सिंग और स्वर्गिय अटल बिहारी वाच्पी इन दोनों के बीच में भी टकराव हुआ था जब कल्यान सिंग मुख्य मंत्री थे कल्यान सिंग ने लगातार पूर प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाच्पी के खिलाव बगावत के सुर बुलंद किये थे उसके बाद उन्हें पार्टी भी छोड़के जाना पड़ा था मगर कल्यान सिंग का वो अहदा वो स्तर फिर से हासिल नहीं कर पाए वो जैसा उनका उस वक्त था जब वो उत्तर प्रधेश के मुख्य मंत्री थे तो इत्यास हमें बहुत कुछ सिखाता है मगर आप जानते हैं मैंने आज आपको बताया कि उत्तर प्रधेश की सियासत में क्या हो रहा है दुख की बात यह है कि दोस्तों कि उत्तर प्रधेश के अंदर भारती जनता पार्टी को जितनी महनत कोरोना को लेकर करनी चाहिए थी उतनी महनत इन लोगों ने नहीं की आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के चुनावों को लेकर बैठके कर रहे हैं मंत्रिनाएं कर रहे हैं साजशे रची जा रही हैं मगर कुरोना को लेकर इन्होंने कोई बैठक नहीं की उल्टा मैं आपको एक और चीज़ बताता हूं इन्होंने यूपी चुनावों की तैयारी अभी से कर दी है 12 बंकी में बगैर किसी कारण के आप जानते हैं क्या किया गया था मस्जिद को तोड़ दिया गया था जबकि अदालत का एक आदेश था कि आप मत तोड़िये फिर भी इन्होंने मस्जित को तोड़ दिया था, क्यों? ताकि समाज में तनाव पहले, क्योंकि उस घटना करम के बाद मुसल्मान सड़क पर आ गया था, और उसके बाद क्या हुआ आप मुझे बताईए, उसके बाद सीधे तोर पर वहाँ पर तनाव पैदा हो गया, अब इ ये जनता पार्टी का प्रचार तंत्र, नूरपुर के हिंदूओं के लिए जद्दुजहद कर रहा है, उनके पक्ष में प्रचार कर रहा है, आज मेरे दो सवाल, क्या आप जानते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी का ये नेता, नाजिम अली, इसने बयान दिया था, ये दर आखिर क्या वज़ा है कि आपकी पार्टी अक्सर बीजेपी की इसी तरह से मदद करती रहती है, ये तो बहुती शर्णात बयान है ना, क्या धलित अपनी बारात नहीं निकाल सकते, आपका ये नेता इस तरह से उन्हें रोक क्यों रहा है और आप नाजिम अली पर कर दिया है कि किस तरह से नूरपूर के अंदर हिंदूओं को दबाया जा रहा है, क्योंकि दलित अपनी बारात नहीं निकाल सकते, आज मैं आपसे सवाल पूछना चाता हूँ, खासकर भाजपा से, हाल के दिनों में पिछले चार सालों में उत्तर पदेश में ऐसी धेरों म मार दी गए थी, तब क्या भाजपा के प्रचार तंत्र ने उन दबंग जातियों के खिलाफ इस तरह का प्रचार किया था, जैसा कि इस वक्त नूरपूर में हो रहा है, तो देखिए आथ दोनों ही चीज़े हैं, असद दुद्दीन ओवैसी का नेता साफ तोर पर वो कर र रहे हैं ताकि उन्हें दो हजार बाइस में वो आसानी से सक्ता पर हासिल हो जाएं, मगर रास्ता देखिए दोस्तों कितना उल्टा इन्होंने अख्तियार किया है, इस पर आपको गौर करना पड़ेगा, नियूस चक्र में बस इतना ही, अबिसार शर्मा को दीजिए अजा आपस्कार